हेलो एवरीवन, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और दबाइए इस घंटे को एंड नेवर।
स्टूडेंट, कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप कि आप सभी लोग अच्छे होंगे। हमने chapter2 यहाँ पर स्टार्ट किया था और मैंने उसके बारे में इंट्रोडक्शन के बारे में बताया था। हमने एग्जाम्पल 1 किया था और एक्सरसाइज 2.1 में एक ही क्वेश्चन था, वो भी हमने देखा था। अब इसके बाद एक नेक्स्ट टॉपिक पर चलते हैं जिसमें हमने पढ़ना है relationship between zero and coefficient of polynomials. ठीक है, कि जीरो और किसी भी polynomials के कोएफिशिएंट के बीच में क्या Relationship होता है। बहुत ही आराम आराम से पढ़ेंगे, बहुत धीरे धीरे पढ़ने वाले हैं हम लोग, ठीक है, क्योंकि आपका कोई भी चीज़ मिस नहीं होना चाहिए। अब जीरो के बारे में मैंने क्या बताया था कि जीरो का मतलब होता है कि value of x at which P x is equal to zero. मैंने यही बताया था। जीरो क्या होता है कि एक्स की वो वैल्यू जिससे polynomials की वैल्यू अगर जीरो हो जाए तो वो उसके लिए क्या होता है, zeroes होता है। ठीक है, और मैंने यहाँ पर आपको तीन तरह के polynomials भी बताए थे। डिग्री के बेसिस पर मैंने आपको तीन तरह के polynomials बताए थे, एक linear polynomial, क्वाड्रेटिक polynomials और क्यूबिक polynomials। जिसमें डिग्री 1 होगा उसे linear polynomial बोलते हैं, जिसमें डिग्री 2 होता है उसे क्वाड्रेटिक polynomial बोलते हैं, और जिसमें डिग्री 3 होता है उसे क्यूबिक polynomial बोलते हैं। ठीक है, अब ये जो होते हैं, अब मैंने कहा linear polynomial जो होता है किस फॉर्म में होता है, ए एक्स प्लस बी के फॉर्म में होता है। क्वाड्रेटिक polynomial किस फॉर्म में होता है, a x square plus b x plus c के फॉर्म में होता है। और क्यूबिक polynomial होता है a x cube plus b x square plus c x plus d के फॉर्म में होता है। ठीक है, अब अगर आप देखोगे तो linear polynomial में कोएफिशिएंट कौन-कौन से हैं, तो कोएफिशिएंट वही होता है, वेरिएबल के साथ में जो वैल्यू होती है उसे कोएफिशिएंट बोलते हैं। अगर linear polynomial की बात करूं तो यहां पर सिर्फ और सिर्फ एक ही कोएफिशिएंट है और उसे क्या बोलेंगे, ए। यहां पर कितने कोएफिशिएंट है, सिर्फ एक, जो है, जो क्या है, ए है। क्वाड्रेटिक polynomials में देखेंगे तो क्या होगा, a x square plus b x plus c, तो यहाँ पर कोएफिशिएंट कौन सा, एक तो एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट है ए, ये रहा, और एक एक्स का कोएफिशिएंट क्या है, बी। अब जैसे देखोगे linear polynomial में बी और यहाँ पर सी, ये दोनों क्या कांस्टेंट टर्म है। ठीक है, बता चुका हूँ इन चीज़ों को बहुत अच्छे से। और क्यूबिक polynomials जो हैं, क्यूबिक polynomial में तीन कोएफिशिएंट होते हैं, एक्स क्यूब का कोएफिशिएंट है ए, एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट है बी और एक्स का कोएफिशिएंट क्या है, सी। तो यहाँ पर कोएफिशिएंट कितने हैं, ए बी सी। ठीक है, तो यानी कि आपको मैंने यही बताया कि कोएफिशिएंट क्या होता है कि वेरिएबल के साथ में जो वैल्यू होती है वो उस वेरिएबल का कोएफिशिएंट होता है।
linear polynomial में सिर्फ एक कोएफिशिएंट होता है, क्वाड्रेटिक polynomial में दो कोएफिशिएंट होते हैं और क्यूबिक polynomial में तीन कोएफिशिएंट होते हैं। ठीक है, बात समझ में आ गया। अब देखते हैं इनका Relationship. अब हमने जीरो भी देख लिया और कोएफिशिएंट भी देख लिया, अब इन दोनों के बीच का Relationship क्या है इसे हम समझते हैं। अब देखो एक linear polynomial के बारे में देखते हैं कि पहले linear polynomial के केस में जीरो और कोएफिशिएंट का क्या Relationship होता है। ठीक है, अब यहाँ पर एक polynomial दिया है p x is equal to four x plus three. ठीक है, तो ये क्या है, एक linear polynomial है क्योंकि यहाँ पर डिग्री क्या है, एक है। किस फॉर्म में होते हैं, ए एक्स प्लस बी के फॉर्म में होते हैं। अब पहले इसका zeroes निकालते हैं, तो zeroes कैसे निकालते हैं, four x plus three is equal to zero, four x is equal to minus का थ्री, ये प्लस का थ्री इधर आएगा तो माइनस का थ्री, और x is equal to क्या हो गया, माइनस का थ्री अपॉन फोर। यानी कि इस polynomial का जीरो क्या है, माइनस का थ्री अपॉन फोर। ठीक है, अब अगर इसे ध्यान से देखोगे, इस चीज़ को ध्यान से देखो तो इसका मतलब क्या है, x is equal to minus को रखो बाहर, ये थ्री क्या है, इस polynomial में थ्री क्या है, एक कांस्टेंट टर्म है, तो हमने ब्रैकेट में लिखा कांस्टेंट टर्म। ठीक है, और फोर क्या है, x का कोएफिशिएंट, तो हमने लिखा coefficient ऑफ x। ठीक है, और अब कांस्टेंट टर्म को मैंने किससे डिनोट किया, यहाँ पर b से डिनोट किया, तो आप इसे ये भी लिख सकते हो कि माइनस का b upon coefficient of x, x के कोएफिशिएंट को किससे डिनोट किया, ए, ए से। तो यहाँ पर इसका मतलब आ गया कि जीरो और कोएफिशिएंट के बीच का Relationship देख रहे हो क्या होगा, अगर आपको कोई भी, अगर आपको किसी भी polynomial, किसी भी का मतलब linear polynomial की बात कर रहा हूँ अभी यहाँ पर, कि linear polynomial में अगर आपको zeroes निकालना है तो आप डायरेक्टली कर दीजिए x is equal to क्या होगा, माइनस का b अपॉन ए, b का मतलब क्या है कांस्टेंट टर्म, और a का मतलब क्या, coefficient ऑफ x। ऐसे कर देंगे तो आप तुरंत ही क्या निकाल देंगे, जीरो निकाल देंगे। ठीक है, देखते हैं एक बार फिर दोबारा से। जैसे यहाँ पर देखो पी एक्स एक मैंने दिया टू एक्स माइनस थ्री। अब अगर मुझसे कोई कहे कि सर इसका जीरो निकालो, तो मैंने मेरे को क्या पता है कि जीरो कैसे निकालते हैं, x is equal to minus का बी अपॉन ए कर देंगे, तो x is equal to minus b क्या है यहाँ पर, माइनस का थ्री, क्योंकि ये किस फॉर्म में होते हैं, ए एक्स प्लस बी के फॉर्म में होते हैं, तो बी की वैल्यू क्या है यहाँ पर, माइनस का थ्री, तो मैंने यहाँ माइनस, पहले तो यहाँ पर माइनस था, मैंने माइनस लगाया, बी की वैल्यू क्या दे रखी है, माइनस का थ्री, माइनस का थ्री अपॉन ए की वैल्यू कितनी है, टू, माइनस से माइनस कैंसिल आउट, तो x is equal to क्या होगा, थ्री अपॉन टू, तो ये थ्री अपॉन टू इसका जीरो है। ठीक है, अब आप जो नॉर्मली चेक करते हैं वैसे देखेंगे, टू एक्स माइनस थ्री को अगर आप देखेंगे तो two x minus three is equal to zero, two x is equal to यहाँ जाएगा three, x is equal to three upon two. देख रहे हो दोनों इक्वल आ रहे हैं।
आ रहा है समझ में? तो यही इसका Relationship होता है, यानी कि अगर linear polynomial में जीरो निकालना है तो x is equal to minus का b अपॉन ए कर दो, आपका आंसर, आपका जीरो फाइंड आउट हो जाएगा। ठीक है, एक और एग्जाम्पल देख लेते हैं। जैसे यहाँ पर देखोगे, यहाँ पर एक polynomial दे रखा है माइनस का टू एक्स और माइनस का थ्री, एक linear polynomial है। आपको क्या निकालना है, जीरो निकालना है। तो जीरो कैसे निकाल सकते हैं, x is equal to minus, minus का b अपॉन ए करना है हमको। तो देखो हमने यहाँ पर माइनस लिखा, b की वैल्यू क्या है माइनस का थ्री, क्योंकि ये किस फॉर्म में होते हैं, ए एक्स प्लस बी के फॉर्म में होते हैं। तो b की वैल्यू क्या है यहाँ पर माइनस का थ्री अपॉन में ए की वैल्यू क्या है माइनस का टू, तो माइनस से minus cancel out, three upon में माइनस का टू, या इसे और क्या लिख सकते हैं माइनस का थ्री अपॉन टू। ठीक है, इस तरीके से जीरो निकाल लिया। और हम नॉर्मली वैसे जीरो कैसे निकालते हैं, देखो यहाँ पर, तो माइनस का टू एक्स और माइनस का three is equal to zero, ठीक है, माइनस का two x is equal to three, जब ये यहाँ जाएगा तो थ्री हो जाएगा, और x is equal to क्या होगा थ्री अपॉन टू और माइनस का यहाँ साइन लगा दो। देखो यहाँ पर भी x is equal to क्या निकल के आया माइनस का थ्री अपॉन टू और यहाँ भी, तो आपको समझ में आ गया। तो इस तरीके से आपको linear polynomial के केस में जीरो और कोएफिशिएंट के बीच का क्या Relationship होता है समझ में आ गया कि अगर आपको linear polynomial में जीरो निकालना है तो x is equal to minus का b अपॉन ए करो, और b का मतलब होता है कांस्टेंट टर्म और a का मतलब होता है coefficient ऑफ x। बात समझ में आ गया होगा यहाँ तक की बात।